सत्ता, बिकाव मीडिया, धेरो गलत जानकारियां और हाड पिगलाती सर्धी से भी है यकीन मानना अगर आज मैं यहाँ पर नहीं आती तो मैं मेरे पापा को बार बार शरुंदा करती कि मैं तो जोटी बच्ची थी, अकेले सफर नहीं कर सकती थी लेकिन आप तो खुद एक किसान हो, आप क्यों नहीं गए कि मद छेड किसान को, कि मद छेड किसान को लड़ना मुश्किल होगा वरना ऐसा लिखेंगे इथियास कि पढ़ना मुश्किल होगा यहाँ पर उपस्तित सभी किसान योद्धाओं मात्ताओं बेहनों को मैं दिल की गहराईों से सलाम करती हूँ आज इस किसान मेहबारत को एक महिने से अधिक वक्त बीच चुका है किसान इन सरहदों पर डटा हुआ है यह सरहदे गुरोग की सरहदे है यह सरहदे दादा छोटू राम की सरहदे है यह सरहदे चौदरी चरण सिंग की सरहदे है यह सरहदे ताउ देवी लाल की सरहदे है यह सरहदे बाबा टिकेत की सरहदे है ये सरहदे संसत को घेरे किसानों के वजूत की सरहदे हैं इन सरहदों में इतनी ताकत है कि आपकी इस छोटी बेटी को मध्य प्रदेश से आहा ना पड़ा देश के पूर प्रधान मंतरी अटल विहारी वाजपेह जी ने कहा था कि बाधाय आती है आए गिरे प्रले की घोर घटाएं पाओ के नीचे अंगारे सर पर बरसे यदी जुआ लाएं निजहातों में हसते हसते आग जला कर चलना होगा गड़ा मिला कर चलना होगा यह अंदोलन कोई छोटा मोटा अंदोलन नहीं है यह कर जैसी वक्त का निर्मन हो रहा है तो इस वक्त आकर किसानों के भी सड़कों पर ना लेखा को आने वाले वक्त में उनकी वादा के फूठेगी लिए कि आप उस अंदोलन के समख में सड़कों पर बैठे थे या नगी बैठे थे हमारे इस किसान अंदोलन ने फुरी दुनिया में एक इंसाल कायम है दुनिया है इतना बड़ा मानों सवूँ सांजिपूर तरीके से अनुशाशन ये साथ आंदोलन कर रहा है यहां तो चपे चपे पर नंगर चल रहे हैं सड़कों पर लाइबरेरी खुली है बच्चे पढ़ रहे हैं गीत संगीत बज़ रहे हैं बुजर्ग कुष्टी लड़ रहे हैं और इन सड़कों पर बुजर्गों के बड़े बड़े कच्छे भी सूख रहे हैं मात्ताओं के चूले भीन सड़कों पर पक्के हो रहे हैं होश में आजाए हुकुमात तेरे घर कच्चे हो रहे हैं यकीन मानना अगर आज मैं यहां पर नहीं आती तो मैं मेरे पापा को बार बार शरुंदा करती कि मैं तो जोटी बच्ची थी अकेले सफर नहीं कर सकती थी लेकिन आप तो खुद एक किसान हो आप क्यों नहीं गए लेकिन मेरे पापा हमेशा जमीन से जोड़े मुद्दों के लिए आगे रहते हैं पापा कहां हुआ आप अच्छा हुआ कि आज आप मुझे यहां लेके आ गए और मेरे भविश्ची के सवालों से बज गए क्योंकि जब इस अंदोलन का इथियास लिखा जाएगा तो कहा जाएगा कि लहु में भीगे तमाम मुसम गवाही देंगे कि तुम खड़े थे तुम खड़े थे वववा के रस्ते का हर मुसाफिर गवाही देगा कि तुम खड़े थे तुम खड़े थे शेहर का सूरज गवाही देगा कि जब अंधेरों की कोक से निकलने वाले ये सोचते थे कि कोई जुगनू बचा नहीं है तो तुम खड़े थे, तुम खड़े थे तुम्हारी आखों की ताख्चों में जलती रोशनी ने नई मन्जिल हमें दिखाई तुम्हारे भाई, तुम्हारे बेटे, तुम्हारी बैने, तुम्हारी माए तुम्हारी मिट्टी का जर्रा जर्रा गवाही देगा कि तुम खड़े थे, तुम खड़े थे हमारी धर्ती के जिस्म से जब हवस के मारे सियाह जो हो की तरह चिम्टे हुए थे तो तुम खड़े थे तुम खड़े थे तुम्हारी हिम्मत तुम्हारी यजमत और इस्तिकामत तो वो हिमले है जिसकी चोटी तक पहुचना ना पहले बस में रहा किसी के नाने वाले दिनों में होगा सोाने वाली तमाम नसले गवाही देगी कि तुम खड़े थे, तुम खड़े थे, तुम खड़े थे हमारी लड़ाई इन तीन काले कानूनों के साथ साथ सत्ता, विकाव मीडिया, धेरो गलत जानकारियां और हाड पिगलाती सर्धी से भी है घर, परिवार, खेत, खलियान, पशुओं से दूर रहकर भी किसान इस मुश्किल घड़ी में यहाँ पर डटा हुआ है मैं देश की आवान से आवान करती हूँ कि आप अपने देश के किसानों को बदनाम न करे उनका साथ देश यहाँ दोनों के हक की लड़ाई है मिलकर सांजी लड़ाई लड़ें मैं आखरी बात सत्ता से कहना का चाहूंगी कि मत छेड किसान को कि मत छेड किसान को लड़ना मुश्किल होगा वरना ऐसा लिखेंगे इथियास कि पढ़ना मुश्किल होगा बोले सो निहास राम राम कि लुज़ है झाल झाल, मक कि अक्षण निहास कि लड़ाई बात चाहर यहास कि लड़ाई कि लड़ाई खेड़ें पर बोले से तो सत्ता से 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 सांजी आढ मुश्किल होगा